फोन को लेपटाप से कनेक्ट करते ही आफके फोन का इंटरनेट डाटा कुछी मिनट्स में खतम हो जाता है क्यों? क्योंकि आफके लैपटाप में Windows Auto Update On होता है जिसकी वज़त से आफके फून का इंटरनेट डाटा कुछी मिनिट्स में खतम हो जाता है तो इंटरनेट डाटा सेव करने के लिए आफको Windows Auto Update को बंद करना होगा तो बंद करने के लिए आफको यहाँ पर सर्च में लिखना है Services और फिर जाओ Services में यहाँ पर सर्च करो Windows Update और फिर Right क्लिक करो Windows Update पर और जाओ Properties में और पिर यहां पर disable रखो और apply पे किले करो तो जब आप apply पे किले करोगे फिर आपको के पर ok पे किले करना है तो जयासे आप ok पे किले करोगे तो फिर आगर आभ आप अपने phone को connect करोगे अपने laptop के साथ तो फिर आपका जो data है वो waste नहीं होगा तो आज की वीडियो में इतना ही थैक्यो फर वाजिंग माई वीडियोज